कहते हैं भगवान के घर में देर जरूर है लेकिन अंधेर नहीं है। ऐसा ही आपके साथ हो रहा है मकर राशि वाले। 4 सितंबर से लेकर के 31 दिसंबर के मध्य में, 4 सितंबर से 31 दिसंबर के मध्य में एक ऐसा और इतना बड़ा बदलाव हो रहा है जो आपके जीवन में सफलता का महासंग्राम रच देगा। जी हाँ, हो क्या रहा है मकर राशि वाले कि देवगुरु बृहस्पति जो प्रत्येक मनुष्य के जीवन में धन, भाग्य, न्याय, सच्चाई और सद्गुण के कारक है, मतलब बृहस्पति इतना ज्यादा पावरफुल ग्रह है, अगर ये किसी के कुंडली में कमजोर हो जाए ना तो अपने जीवन में कभी उच्च पद को प्राप्त नहीं कर सकता और ना वो अपने जीवन में कभी सम्मान की प्राप्ति कर सकता। और ये जो वीडियो है देवगुरु बृहस्पति पे ही आधारित है। तो हो क्या रहा है, 4 सितंबर से 31 दिसंबर के मध्य में देवगुरु बृहस्पति जो है ये मेष राशि में वक्री हो रहे हैं। तो इनका मेष राशि में वक्री होना मकर राशि वाले आपके लिए इतना ज्यादा बड़ा शुभ समाचार है कि सफलता का महासंग्राम मिलेगा। अब आप सोच रहे होंगे ऐसा क्यों? ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूं कि सबसे पहली बात कि जब भी कोई ग्रह वक्री होता है तो वह अपने वर्तमान चाल से थोड़ी धीमी गति पे आ जाता है या फिर उसकी दूरी जो है वो सूर्य से थोड़ी ज्यादा हो जाती है। तो ऐसी सिचुएशन में क्या होता है कि वह ग्रह पृथ्वी से थोड़े पीछे की ओर चलना प्रारंभ कर देता है। तो वास्तविक तौर पे जब कोई ग्रह वक्री होगा तो एक घर पहले के प्रभाव को भी निश्चित तौर पे देखता है, मतलब ऐसे ग्रहों में डबल पावर आ जाता है। और यही चीज आपके साथ भी होगा। जब बृहस्पति वक्री होंगे मकर राशि वाले तो इसका प्रभाव मेष राशि पे तो पड़ेगा ही पड़ेगा, साथ में एक घर पहले मीन राशि में भी पड़ेगा। दूसरी महत्वपूर्ण बात, क्योंकि ये मीन राशि में भी अपने प्रभाव को दिखाएंगे तो मकर राशि में बृहस्पति का द्वादश स्थान का अधिपति होने के कारण इनका द्वादश भाव का जो दोष होता है वो कम हो जाएगा। और जब द्वादश भाव का दोष कम हो जाएगा तो आपके जीवन में निश्चित तौर पे द्वादश भाव से रिलेटेड सभी प्रकार के दुख और समस्याएं भी दूर हो जाएंगे। देखिए, ये बात तो 100% सच्चाई है कि वर्तमान समय में बृहस्पति मेष राशि में गोचर कर रहे हैं, लेकिन अप्रैल में मेष राशि में गोचर करने के बाद भी बृहस्पति का शुभ फल इसलिए प्राप्त नहीं हो पाया क्योंकि बृहस्पति जो है गुरु चंडाल योग के दबाव में है और गुरु चंडाल योग की स्थिति में है। ऐसे में क्या हो रहा है कि राहु का प्रभाव बृहस्पति के ऊपर इस लेवल का है कि पूर्ण रूपेण जो है बृहस्पति को अपना फल नहीं दे रहा है। हालांकि 30 अक्टूबर को राहु जो है निश्चित तौर पे मेष राशि को छोड़ करके मीन में जाएगा, लेकिन इस समय भी बृहस्पति का प्रभाव रहेगा ही, राहु, राहु के, राहु का प्रभाव बृहस्पति के ऊपर अवश्य रहेगा। अब यहाँ पे देखिए, सबसे पहला बृहस्पति जब वक्री होगा तो इनकी क्षमता 10 गुना बढ़ जाएगी, और जब इनकी क्षमता 10 गुना बढ़ जाएगी तो सर्वप्रथम आपके जीवन में जो घरेलू कलेश है, जो मतभेद है, सामाजिक स्थिति आपकी ठीक नहीं चल रही है, इसमें सर्वप्रथम ये सुधार करना चालू कर देगा।
क्योंकि आप अपने जीवन में शनि की साढ़े साती से भी निश्चित तौर पर ग्रसित हैं, तो शनि का प्रभाव भी बृहस्पति 100% कम करता हुआ दिखेगा, क्योंकि शनि का प्रभाव बृहस्पति के ऊपर पड़ने के कारण बृहस्पति का शुभ फल जो नहीं मिल पा रहा है वह भी मिलना चालू हो जाएगा। आपके अंदर आत्मविश्वास बढ़ना चालू हो जाएगा। काफी समय से आप भूमि, मकान, वाहन, संपत्ति के लिए तत्पर थे लेकिन नहीं हो पा रहा था, वह होता चालू हो जाएगा। यहाँ पे दो चीजें हैं। पहला, आप विदेश जाना चाहते हैं, दिक्कतें थी, वह जाने की समस्याएं दूर होंगी। दूसरा, आप घर से दूर हैं, पास आने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन गुरु चंडालियों के प्रभाव के कारण और बृहस्पति का कमजोर होने के कारण आपके जीवन में इसका प्रभाव नहीं पड़ पा रहा है, वह निश्चित तौर पर ठीक होना चालू हो जाएगा। आप जिनके जिनकी शिक्षाएं अधूरी छूटी हुई थी वह पूर्ण होते हुए दिखेंगी। जो लोग अपने जीवन में संतान सुखों को लेकर के परेशान थे, वह समस्या मकर राशि वाला आपके जीवन में ठीक होगा, क्योंकि यह पराक्रमेश होता हुआ रहेगा तो भाई बहन रिश्तेदारों के पास या सरकार के पास जो भी आपके धन फंसे हुए थे वह निकलेंगे। छोटी छोटी यात्राओं का आपके जीवन में लाभ मिलेगा। आपका प्रमोशन पदोन्नति के रास्ते बहुत ही प्रबल तौर पे खुलने चालू हो जाएंगे। सबसे महत्वपूर्ण बात, एक घर पहले के प्रभाव देने के कारण इनका इफेक्ट सप्तम भाव पे भी रहेगा पंचम दृष्टि के अनुसार, यानी जिनके विवाह में समस्याएं थी या विवाह को लेकर के जो परेशानियां चल रही थी वह ठीक होगा। आपके नौकरी व्यवसाय में परिवर्तन होना तो सामान्य बात है, किसी कारण से नौकरी व्यवसाय को लेकर के केस मुकदमा या अस्थिरताएं चल रही थी, इसमें बहुत ही बेहतर सुधार होता हुआ दिखेगा मकर राशि वाले। दूसरी महत्वपूर्ण लाभ यहाँ पे एक चीज यह भी देगा कि आप व्यर्थ के कर्ज से या किसी प्रकार का स्कैम या फिर घोटाले से या फिर शेयर मार्केट में लंबे लॉस के कारण बहुत ज्यादा परेशान थे, वह ठीक होना चालू हो जाएगा। जीवन में यात्राएं थी, एक रुपये सफलता के नहीं मिल पा रहे थे, वह मिलते हुए निश्चित तौर पर दिखेंगे। आपके पिता से आपको तो लाभ मिलेगा ही मिलेगा, आपके सीनियर से भी आपको सपोर्ट मिलेगा। लेकिन एक बात मैं अवश्य बताना चाहता हूं मकर राशि वाले कि जैसे ही बृहस्पति जो है यह वक्री होंगे तो इनका कुछ साइड इफेक्ट भी होगा। वक्री बृहस्पति मनुष्य को थोड़ा आलसी और कोढ़िया भी बनाता है, अतः आप अपने जीवन में आपने आलस्यपन को बिल्कुल त्याग करके रखिएगा। पराक्रम भाव में वक्र होने के कारण और चतुर्थ भाव में सुख भाव में भी वक्र होने के कारण दोनों जगह इनका प्रभाव पड़ेगा। तो ऐसे सिचुएशन पे क्या करेगा कि आपकी व्यर्थ की संपत्ति का थोड़ा नुकसान करा सकता है, यानी आपको प्रॉपर्टी बेचना है या प्रॉपर्टी पे लोन वगैरह लेना है तो थोड़ा सोच समझ करके कोई भी कंडीशन पे आप जाइएगा, क्योंकि हो सकता है ये थोड़ा सा डिस्टर्बेंस पैदा कर दे। निश्चित तौर पे कर्ज की मुक्ति तो ये कराएगा, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन अब किसी पे भरोसा करके तुरंत क्षण भर में उसे धन नहीं दे देना है। हालांकि जो लोग अपने जीवन में जुडिशियल से रिलेटेड, मेडिकल से रिलेटेड, स्पिरिचुअलिटी से रिलेटेड, शिक्षण संस्थान से रिलेटेड, खेतीबाड़ी से रिलेटेड या इसके अलावा जो व्यक्ति अपने जीवन में लकड़ी के व्यापार से रिलेटेड काम कर रहे हैं, आप लोगों के लिए तो लाभ की संभावनाएं बढ़ेंगी ही बढ़ेंगी। जिनके विवाह में नहीं बात, जिनके विवाह ही नहीं हो पा रहे थे, विवाह में बाधा हो रहे थे, वह ठीक होगा। हालांकि देखिए वक्री बृहस्पति में जिनको शुगर, थायराइड, बीपी या फिर कहीं ना तो कहीं हृदय से रिलेटेड थोड़ी सी समस्या है, या मोटापे से रिलेटेड परेशान है, या लीवर से रिलेटेड समस्या है। मैं आपको सीधी बात बोलता हूं, थोड़ा संभल के रहिएगा। वक्री बृहस्पति में स्वास्थ्य की हानि देखा जाता है और होता भी है। मेरा कर्तव्य आपको बहुत सीधा सीधा बताना है, इसलिए मकर राशि वाले आपको इस मामले में थोड़ा सा ध्यान देना चाहिए। तो आपने देखा मकर राशि वाले कि यह बृहस्पति का वक्र तत्व होना आपके जीवन में किस प्रकार से बेनिफिट देगा। इसलिए तो मैं बोल रहा हूं कि आपके जीवन में अब होने वाला है सफलता का बहुत बड़ा महासंग्राम। फिर भी इसके प्रभाव को बहुत बेहतर बनाने के लिए ओम गुरु गुरुवे नमः मंत्र का प्रत्येक दिन जाप करिए, आपके लिए बेहतर रहेगा। और कोशिश कीजिए प्रत्येक दिन जो है भगवान विष्णु के समक्ष शुद्ध घी का दीप जलाने के लिए उसमें थोड़ा सा आपको जो है अक्षत यानी चावल अवश्य डाल देना है। तो आप देखिएगा कि आपके जीवन में मकर राशि वाले जीवन का कितना बड़ा बदलाव होगा जो काम कभी आपने एक्सपेक्ट भी नहीं किया था। तो प्रिय मकर राशि वाले, उम्मीद करता हूं कि बताइए कि इस जानकारी से पूर्ण रूपेण संतुष्ट होंगे। चैनल पर नए हैं तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। मिलूंगा अगली वीडियो में और महत्वपूर्ण और ज्ञानवर्धक जानकारी के साथ। तब तक के लिए astrologer dr. Ravi Gupta का आपको नमस्कार। अच्छे से रहिए, धन्यवाद।